चौथा प्रस्न भगवान, आपके इस मर्दी क्यों इतनी चमतकारी के? सुभे नास्ते में क्या लिया है? यह भी मैं दो फैर के आते आते भूल जाता हूँ, क्या अच्छी इस मर्दी का गुर्ध बताने की करपा करेंगे? सहजनन्द मैं तुम्हें बता सकता हूँ कि 1924 में 12 फरबरी को सुभे नास्ते में मैंने क्या लिया? या 1977 में सुभे के बोजन में क्या लिया? या 1978 में 15 मार्च को सांच के बोजन में क्या लिया? और उसका कारण ये नहीं है, कि मेरी इसमर्द्य अच्छी। उसका कुल कारण इतना है कि नास्ता मैं रोज वही लेता हूँ। वो भोजन भी रोज वही करता हूँ, उसमें भेद ही नहीं करता हूँ। तुम कोई भी तारीब की बूछ लो, मैं जवाब दे सका हूँ उसमें भूल चुक को उपाए ही नहीं कुछ चमतकार की बात नहीं है अब अगर एक ही नास्ता कोई आदमी ले रहा हो रोज बरसों से भूलना भी चाहे तो कैसे भूले तुम बताओ चमतकार याद रखने में नहीं होगा चमतकार भूलने में हो जाए भूल सकते ही नहीं खाना भी वही लेता हूँ रोज नीमित सुबह भी वही, साम भी वही उतने ही कप चाय पीता हूँ रोज तारीख कोई हो, दिन कोई हो, साल कोई हो स्वस्थों के बीमार कोई फर्क नहीं करता हर आलत में सब वैसा ही चलने देता हूँ जैसा चलता है इसमें कुछ इसमर्थी की खुबी नहीं दूसरी बात जो भी मैं तुम से कहता हूँ वो मेरा अनुभव है इसमर्थी नहीं इसलिए उसमें भी भूल चुक को कोई कारण नहीं तो मुझे आदी रात उठा के पुछ लोगे तो भी यही कहूंगा क्योंकि मेरा अनुभव है हाँ अगर तुम्हारा अपना अनुभव नहीं है तो गड़बल खड़ी हो जाती है इसमर्थी पर निर्भव रहने का मतलब यह होता है कि तुम दूसरों के अनुभव पर निर्भव रह रहे हो गीता में क्या लिखा है अगर ये तुम्हें याद रखना है तो इसमर्थी चाहिए कुरान में क्या लिखा अगर ये तुम्हें याद रखना दिसमर्दी चाहिए मैं गीता कुरान की फिक्र ही नहीं करता और कभी अगर गीता कुरान का उलेख भी करता हूँ तो भी इसकी फिक्र नहीं करता कि लिखा भी है उनमें ऐसा की नहीं लिखा है मैं नागपुर में था और मैंने एक बुद्ध के जीवन की कहानी कही कि बुद्ध एक रास्ते से गुजर रहे वो उनके बुद्धत्व के उपलब्धी के पहले की घटना वो अपने एक सिस्स से बात कर रहे एक मक्षी उनके मुँपे आके बैठ गई बात जारी रही उन्होंने और जैसा ज्याम दौर से हम करते मक्षी को यंत्रवक्त आँस से ओड़ा दिया फिर ठिटक के खड़े हो गए तक च्छन याद आया है कि मक्षी को होस्पूरवक नहीं ओड़ाया और वही उनकी साधना थी वही साधना में वो लगे थी कि प्रते करते होस्पूरवक करना यंत्रवत नहीं अब मक्षी तो थी नहीं वो तोड़ गई थी मक्षी को क्या मतलब कि तुमने यंत्रवत उड़ाया कि होस्पूरवक उड़ाया मक्षी को क्या लेना देना वो तो हाथ देखके उड़ गई लेकिन बुद्ध अपने हाथ को उठाए फिर से जैसे की मक्खी बैठी हो सिस्ष खड़ा होके भौचक्का देखता रहा बुद्ध हाथ को ले गए सिर के पास मक्खी को उड़ाया जो कि वहाँ थी ने फिर वापिस हाथ को नीचा किया है फिर जहां बात टूट गई थी वहाँ बात सुरू की सिस्ष ने का मैं बात तो भूली गया मैं ये पूछना चाहता हूँ ये आपने क्या किया मक्खी तो कब की वो चुकी आप पहले उड़ा चुकी अब क्या उड़ा रहे थी बुद्धन का अब मैं इस तरह उड़ा रहा था जैसे कि मुझे पहले उड़ाना चाहिए लग बूल हो गई बूल सुधार कर रहा था और देख रहा था कि किस तरह उड़ाना उचित होता वो मैंने अनभोग करके देखा एक बहुत भिख्षु मेरी ये बात सुन रहे थी वो रात मुझे मिलने आए उनका कहानी तो आपने बड़ियत होता ही मैं लेकिन मैं त्रिपिटक पर चुका हूँ पूरे सास्त्र बौध होगे ये कहानी कहीं है ही ने तो मैंने कहा जोड़ ले न छूट गई होगी लिखने वाले भूल गए होगे वो मुझे बहुत भूचक्के होगे देखें उनका आप कहते क्या है पचीश सो साल बाद आप कैसे सुधार कर सकते हैं सास्त्र मैंने को मुझे सास्त्र से कुछ लेना देना नहीं मैं बुद्धत्व का स्वाज जानता हूं यह कहानी घटने ही चाहिए बुद्धत्र की साधना में जो लगा है उसके जीवन में ऐसी घटे वैसी घटे को कोई और ढंग से घटे मगर यह घटने ही चाहिए कई तरह घट सकती है उन्हें का बात तो बिलकुल जमी बात समझने भी आई कि बुद्ध की सारी साधना ही जागरूपता की है तो मैंने का कि बस बात जमने की बात है बात समझने की बात है बुद्ध की अंतर धारा के परित नहीं अंतर धारा के बिलकुल अंकूल है तो फिर मैंने का कि मेरा अंतर धारा सिविना देना, सास्त्रों से मिरी मुझे क्या पड़ी है हूं तो सास्त में तो थीक, San noace, में कोई सास्तर नहीं हूँ और न मुझे सास्तर होने में कोई रस कि इसलिए मैं जो उध्रन देता हूं तुम यह मत सोचना कि ठीक वैसा उध्रन तुमें मिली जाया मिल भी सकता है ना भी मिले मगर सुनने वाले को निश्चित ही लगेगा कि मैं इतने बल पूरवक कहता हूँ कि होना ही चाहिए बल का कारण ये नहीं है कि सास्त्र में है ही बल का कारण ये है कि मैं अपने अनुभव से जानता हूँ कि ऐसा ही सकते है सास्त्र में होतो ना होतो सारे सास्त्र भी नश्ट हो जाएं तो भी जो मैं कह रहा हूं वो सकते हैं सारे सास्त्र बिपरीत हो तो भी जो मैं कह रहा हूं वो सकते हैं और सारे सास्त्र पक्ष्म हो तो भी जो मैं कह रहा हूं वो सकते हैं ये इस मरती का सवाल नहीं है पूछो मैं यहां इस्मर्ति सिखाने के लिए नहीं बैठा हूँ इस्मर्ति सीखनी हो कठिन मामला नहीं है एक यह रास्था खुब घौको और कोई रास्था नहीं है इस्मर्ति का जो भी याद करना है खुब घौकते रहो उसको बार बार दोराओ ताकि लगीर पड़ जाए कावद तो सुनी न रस्री आवज्जात है सिल पर पड़त निसान पत्थर तक पर निसान पड़ जाता रस्री आते जाती रहे आती रहे जाती रहे करत करत अभ्यास के जड्मति होत सुजान सुजान नहीं होते है ख्याल रखना जड्मति तो जड्मति ही रहते हैं अभ्यास कितने करे हैं हाँ इस मर्ति उनके अच्छी हो जाती पंडित हो जाती सुजान नहीं सुजान तो बात और है और जडमती भी अगर कोई पक्की जडमती हो तो यह कावत भी उन पर लागू नहीं होगी रसी आती रहे जाती रहे घिज जाएगी रसी टूड जाएगी उनकी सिल्फ निसान लगे रहने पड़ेगी अगर सिल्ह मजबूत हो तो क्या करेगी रसी सेजानंद अगर किसी चीज को याद करना है तो दोहराओ दोहराते रहो इसी तरह तो पाठ कर रहे हैं लोग बैठे रोज सुबह गीता का गुरांग का दोहराते रहते हैं दोहराते रहते हैं दोहराते रहते हैं तोते को भी तुम रोज रोज कहो कि तोता भी घबड़ा जाता है सुन सुन के कि राम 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 वो भी कहने लगता है कि राम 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 तोतों तक में इस मर्ती आ जाती मगर कोई सुजान नहीं हो जाता तोता मुझसे तो तुम पूछो बोध का गुर्ष बुद्धत्व का राच इसलिए मुझसे बंडित नाराज है क्योंको उनको अर्चन होती उनको हैरानी होती वो सांस्तिर की बंधिवी लकीरों से जीते मैं कबीर पर बोला तो कबीर पंधियों के यो प्रधान है उनका पत्रा है लंबा पत्रा है कि और तो आपने सब अच्छा कहा लेकिन एक जगे आपने कबीर की इस तरह वे अच्छा की जो सांस्तिरी नहीं तो मैंने उनको लिखवा दिया कि वो सांस्तिरों का दुरुभादी उसमें मैं क्या कर सकता हूँ मुझे जो कहना है वही कहूंगा सांस्तिर का समर्धन मुझे मिलना चाहिए इसकी न तो अपिक्षा है न जरुवत है न प्रियोजन है मैं जो भी बोल रहा हूँ उसका प्रमान मैं हूँ उसका प्रमान कहीं और नहीं इसलिए मैं सारी बातों को बलपूरवक बोल सकता हूँ ऐसा बल इस मर्ती का नहीं होता है ऐसा बल इस मर्ती में हो ही नहीं सकता हूँ और भूलने का कोई सवाल ही नहीं उठता है अपना अनुभा है भूलू भी तो कैसे भूलू जो जाना है सो जाना है इधर से पूछो, उधर से पूछो, हजार धन से पूछो मैं वही कहूँगा जो मुझे कहना है कई लोगों ने मुझे खबरे की कि आप भी गजब ये कबीर पे बोलते हैं तो ऐसा लगता है कबीर ठीक और मीरा पर बोलते हैं तो ऐसा लगता है मीरा ठीक और रैदास पर बोलते हैं तो ऐसा लगता है रैदास ठीक और फरीद पर बोलते हैं तो ऐसा लगता है फरीद ठीक और नानक पर बोलते हैं तो लगता है नानक ठीक मैं उनको कहना चाहता हूँ मुझे उनके ठीक Holz होने से कुछ लेना नहीं मुझे तो ठीक वही बोलना है वो तो बौतले हैं सराब मैं अपनी भरता हूँ अब बोतलों से सराब मैं क्या फरक पढ़ता है नानक की बोतल कि कभीर की बोतल गगरी किसे की भी अनुभवत मैं अपना डालता हूँ इसलिए पंडित नाराज होते हैं कबीर पंथियों का जो पंडित है वो नाराज होगा जो लोग अनुभवत की दिसा में चड़ रहे वो तो कबीर के संबन में मैंने जो कहा है उससे आलादित हो जाएंगी मगर कबीर को पंडित की तरह पकड़ने वाला आदमी नाराज हो जाएगा अब कबीर जैसे आदमी को भी तुम पंडिताव धंग से पकड़ते हो तो अध्य हो गई तो तुम किसको छोड़ोगी कबीर ने कहा है मसी कागद चुओ नहीं कि मैंने कभी कागद जो स्याई हांसे नहीं चुई और कबीर ने कहा है लिखा लिखी की है नहीं देखा देखी बात मगर कबीर को मानने वाले उनके जो बड़े मेंथ हैं उनने पत्र लिखा बड़े गुस्से में जो आपने जो कहा ये सांस की बिप्रिक पड़ रहा है और कबीर कहते हैं लिखा लिखी की है नहीं देखा देखी बात और मैं देखा देखी बात कर रहा हूँ कभीर जैसे व्यक्ति को जिसने कहा कि धाई आखर प्रेम के बढ़े सुपंडित होए उसको भी लोग कितावों में पकड़े हुए, पोथियों में जकड़े हुए, मेरी इसमर्ती कुछ बहुत अच्छी नहीं, मगर मैं फिकर भी नहीं करता, फिकर करो तो अर्चन, इसलिए बहुत बार तुम्हें यूं भी हो जायाएगा, कि मैंने वही कहानी कभी बोकुजू के नाम से कही, कभी रिंजाई के नाम से कही, कभी बोधिधर्म के नाम से कही, कौम फिकर करता है मेरे लिए ये सब बोतले हैं मुझे कहानी कहनी थी कोई भी बहाना वो खूटिया है मुझे अपना कोट टांग ना था टांग दिया अब खूटिया